नमस्कार दोस्तों, Indian Contract Act 1872 के लेक्चर नंबर फोर में आप सभी का स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग Acceptance और Essential Elements of Valid Acceptance इन दो चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट के कुछ Essential Elements होते हैं। सबसे पहले तो कॉन्ट्रैक्ट में दो पार्टीज चाहिए, उनमें से एक पार्टी कोई प्रपोजल करना चाहिए। मान लीजिए एक पार्टी ने प्रपोजल किया, उस दूसरी पार्टी के ऊपर है उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करना या रिजेक्ट करना। अगर पार्टी प्रपोजल को रिजेक्ट कर देती है तो कॉन्ट्रैक्ट पैदा होने का सवाल ही नहीं होता। लेकिन अगर दूसरी पार्टी पहली पार्टी का जो प्रपोजल है उसको एक्सेप्ट कर देती है, तब जाकर उस प्रपोजल का प्रॉमिस बनता है। अगर उस प्रॉमिस पे हम लोग लॉफुल कंसिडरेशन ऐड कर दे तो वो प्रॉमिस एग्रीमेंट में बदल जाता है। एग्रीमेंट में अगर हम लोग फ्री कंसेंट और एनफोर्सिएबिलिटी बाय लॉ ऐड कर दे तो उस एग्रीमेंट को हम लोग आगे चलकर कॉन्ट्रैक्ट कहेंगे। तो कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए प्रपोजल और Acceptance ये दो बेसिक चीजें हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोग ने प्रपोजल के बारे में डिस्कस किया था, इस लेक्चर में हम लोग Acceptance के बारे में बात करेंगे। शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन से। When an offer is made by one party, it can be either accepted or rejected. When the person to whom an offer has been made conveys that he is willing to accept the proposal, the offer is said to be accepted. इसको अगर मैं हिंदी में कहना चाहूं तो दो पार्टीज है। अगर कोई पार्टी प्रपोजल करती है और अगर दूसरी पार्टी को वो प्रपोजल एक्सेप्ट करना है और वो ओरली रिटर्न या फिर कोई एक्टिविटी कर कर पहली पार्टी को बताता है कि मैं आपका प्रपोजल एक्सेप्ट करता हूं या फिर आपके प्रपोजल के ऊपर काम करना चाहता हूं, तो ऐसा माना जाता है कि दूसरी पार्टी ने पहली पार्टी का प्रपोजल एक्सेप्ट कर दिया। Indian Contract Act 1872 section number 2 subsection B में Acceptance को कुछ इस प्रकार से डिफाइन करता है। When a person to whom a proposal is made signifies his assent thereto, the proposal is said to be accepted. The acceptance has to be communicated either orally or by written means, but mental acceptance is invalid. Acceptance has to be complete and not qualified. हम लोग एक एक चीज के बारे में बात करते हैं। Acceptance has to be communicated either orally or by written means. Acceptance का बेसिक रूल ही यही है कि सामने वाली पार्टी जो प्रपोजल करती है उसको जिस मोड में Acceptance चाहिए उसी मोड में हमें वो Acceptance कम्युनिकेट करना चाहिए। लेकिन अगर कोई ऐसा शर्त नहीं है तो बिजनेस वर्ल्ड में जो डे टू डे प्रैक्टिसेस है उनका इस्तेमाल करके हम लोग Acceptance कम्युनिकेट कर सकते हैं, आइदर ओरली और बाय रिटर्न मींस और बाय डूइंग सम एक्टिविटी।
फॉर एग्जाम्पल, आपने ग्रोसरी स्टोर के पास आप चले गए, आपने उस सब्जी वाले को कुछ पैसा दिया और सब्जी उठा ली, तो you, you have done some activity and you have accepted the proposal, you have given proposal, you have paid the money and completed the whole transaction. इस चीज को हम लोग कहेंगे आपके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ और आपने एक एक्टिविटी कर कर उसे एक्सेप्ट कर दिया। लेकिन मान लीजिए आपने मुझे कोई ऑफर दिया और मैंने उसे मन में एक्सेप्ट कर दिया, और अगर आपने वो चीज़ किसी दूसरे को बेच दी, तो मैं ये नहीं कह सकता कि मैंने मन में एक्सेप्ट कर दिया था तो आपको वो चीज़ मुझे बेचनी चाहिए, अ, मुझे बेचनी चाहिए। Mental acceptance is strictly invalid. Acceptance has to be complete and not qualified. मान लीजिए आपको मुझे कोई फ्लैट बेचना है और आप कहते हैं अगर तुम मुझे इस फ्लैट के 40 लाख दोगे तो ये फ्लैट तुम्हारा, और अगर मैं कहता हूं कि मैं 38 लाख देना चाहता हूं, मुझे ये फ्लैट दे दो, तो हम लोग के बीच में कोई डील नहीं हुई। आपने मुझे एक प्रपोजल दिया, मैंने उसको रिजेक्ट किया और एक काउंटर प्रपोजल आपको दिया। अब उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करना या ना करना आपके हाथ में है। मेरे ख्याल से आपको इंट्रोडक्शन वाला स्लाइड समझ में आया होगा। अभी हम लोग एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल की बात करते हैं। आपने बर्गर किंग नाम की अमेरिकन कंपनी के बारे में सुना होगा। वो इंडिया में साल 2020 में एक आईपीओ लाने जा रही है। मान लीजिए वो आईपीओ लिस्ट, अ, आईपीओ का जो ऑफर प्राइस है वो 100 रुपया हो जाता है। मिस्टर ए को बर्गर किंग के शेयर खरीदी करने हैं। 100 रुपया ऑफर प्राइस पे उसे वो शेयर्स चाहिए। उसके पास 10,000 रुपया है, वो 10,000 रुपया डिपॉजिट करता है इन his demat account और अप्लाई करता है कि मुझे वो शेयर दे दो। अभी क्या होता है, वो आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हो जाता है और मिस्टर ए को उसके शेयर्स नहीं मिलते। मिस्टर ए कहता है मेरे पास पैसे थे, मैंने पैसे पूरे के पूरे भर दिए, लेकिन फिर भी मुझे कंपनी की तरफ से शेयर्स नहीं मिले, तो कंपनी ने ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किया है। Is there any breach of contract on the part of company? ऐसे सवाल आपको सिचुएशनल प्रॉब्लम में आ सकते हैं। आप इस सवाल को अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए। मैं आपके लिए 5 सेकंड रुकता हूं। आशा करता हूं आपने सवाल का जवाब दिया होगा। अभी हम लोग आंसर के बारे में बात करते हैं। कंपनी की तरफ से कोई भी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ, क्योंकि Burger King has an issued an IPO to invite the bids for the shares and Mr. A is making an offer to the company to accept his bid for the shares. It is upon the company to accept his bid or not. Once the company accepts his bid, then Mr. A becomes a shareholder and then there is a contract between both of them. Mr. Uh, A जो कह रहे हैं कि कंपनी की तरफ से ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो टोटली गलत है। कंपनी ने एक आईपीओ लाया है, इसका मतलब कंपनी ने हम लोग को ऑफर देने के लिए इनवाइट किया है और जब हम लोग उस ऑफर को रिस्पॉन्ड करके अपने पैसे जमा करते हैं तो उस कंपनी के ऊपर है कि किस आदमी के पैसे जमा करने हैं, किस इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पैसे लेने हैं, ये पूरी तरह से कंपनी के ऊपर डिपेंड है। हम लोग ये नहीं कह सकते कि हमारे पास पैसे पूरे हैं तो कंपनी की तरफ से कोई ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। आशा करता हूं आपको ये सिचुएशनल प्रॉब्लम समझ में आया होगा। अभी हम लोग Essential_elements of Acceptance के बारे में बात करते हैं। Essential_elements of valid acceptance, every proposal has to be accepted, ये पहला एलिमेंट है। Acceptance has to be absolute and unconditional. Acceptance can be express और implied. Acceptance should be made in usual and reasonable manner. Acceptance must be made to an ascertained person. Mere mental acceptance is not valid. Mode of communication of acceptance should be as follows. Acceptance to an offer means acceptance to all its terms and conditions. Acceptance must be communicated. मैं आपको एक बेसिक फॉर्मेट देता हूं इन चीज़ों को लिखने का, बाकी आप लोग समझदार हैं, आपने ट्वेल्थ अच्छे से पास किया है, आप लोग एलएलबी में भी दो साल पास करके तीसरे साल में आ चुके हो, तो आपको आंसर लिखने के अलग-अलग तरीके अच्छे से आते हैं। Every proposal has to be accepted, otherwise there is no chance of a contract. अगर आपने मुझे कोई प्रपोजल दिया और मैंने आपका वो प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया तो कॉन्ट्रैक्ट होने के सारे चांसेस वही टर्मिनेट हो जाते हैं। दूसरे प-, दूसरे बारे में बात करते हैं। Acceptance has to be absolute and unconditional. मान लीजिए आपने मुझे कोई ऑफर दिया, मैं पहले वाला ही एग्जांपल देता हूं। आपने मुझे ऑफर दिया कि 40 लाख में मैं आपको ये फ्लैट बेचना चाहता हूं। मैं आपको कहता हूं मैं आपका फ्लैट तो खरीदना चाहता हूं लेकिन मैं इसके 38 लाख दूंगा। तो आपका पहला ऑफर मैंने रिजेक्ट कर दिया और मैंने आपको दूसरा ऑफर दिया, तो हमारे बीच में कोई Acceptance नहीं हुआ क्योंकि मेरा जो Acceptance था वो कंडीशनल था। So acceptance has to be absolute and unconditional. Acceptance can be express और इम्प्लाइड। इम्प्लाइड का मतलब है किसी एक्टिविटी के जरिए एक Acceptance बता देना। जैसे मैंने आपको ग्रोसरी स्टोर का एग्जाम्पल दिया था, उसे हम लोग कहेंगे इंप्लाइड Acceptance. और एक्सप्रेस Acceptance यानी सामने वाली पार्टी को आइदर ओरली बताना या फिर रिटर्न तरीके से बताना कि मैं आपका ऑफर एक्सेप्ट कर रहा हूं।
चौथे पॉइंट के बारे में बात करते हैं, acceptance should be made in usual and reasonable manner. Acceptance का बेसिक रूल ही यही है कि जो पार्टी प्रपोजल दे रही है वो कहती है कि मुझे इस तरीके से Acceptance चाहिए, तो सामने वाली पार्टी को उसी तरीके से रिस्पॉन्ड करना है। लेकिन अगर ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, जो पार्टी प्रपोजल दे रही है उसकी तरफ से अगर कोई ऐसी कंडीशन नहीं है, तो बिजनेस वर्ल्ड में जो भी यूजुअल या फिर नॉर्मल मैनर के है उन तरीके से हमें रिस्पॉन्ड करना चाहिए। तो बेसिकली हमें आइदर ओरली बताना है या फिर रिटर्न तरीके से बताना है। Acceptance must be in a usual और रीजनेबल मैनर। पांचवें पॉइंट के बारे में बात करते हैं, acceptance must be made to an ascertained person. Proposal में मैंने आपको बताया था कि प्रपोजल जो है वो एक पर्सन को दिया जा सकता है या फिर at general public at large. मान लीजिए एक बिल्डर है, वो कहता है कि मैं आपको ये फ्लैट ऑफर प्राइस में देना चाहता हूं और ऑफर प्राइस है 45 लैक्स, तो वो जो प्राइस है वो बिल्डर जो है उसे वो फ्लैट असर्टेन पर्सन को देना चाहिए। असर्टेन पर्सन का बेसिक भाषा में मतलब है first come first serve basis पर देना चाहिए। मान लीजिए ऑफर पहले 100 ग्राहकों के लिए वैलिड है तो पहले 100 लोगों को ही वो ऑफर प्राइस मिलनी चाहिए। 100 से ज्यादा या फिर 100 से ज्यादा 101 अगर कोई बायर आए तो उसके लिए वो ऑफर प्राइस नहीं रहेगी, क्योंकि the offer was made to ascertained person, यानी सर्टन लोगों को ही वो ऑफर वैलिड थी। अभी हम लोग छठे पॉइंट के बारे में बात करते हैं, mere mental acceptance is not valid. ये पॉइंट सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। Mode of communication of acceptance, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Mode of acceptance has to be made as per the desire of the party making a proposal, otherwise there are some normal mode of acceptance. Number 1, spoken words, written letter, by an activity, post, mail, fax, WhatsApp messages. इन तरीके से आप Acceptance को कम्युनिकेट कर सकते हैं। Acceptance to an offer means acceptance to its all terms and conditions. जब आप किसी प्रपोजल को एक्सेप्ट करते हैं, इसका मतलब है आपने एक क्वालिफाइड Acceptance दिया है, यानी आपने उसके सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को ड्यूली एक्सेप्ट किया है। इसका मतलब है आप उसके सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को लायबल हो। Acceptance मस्ट बी कम्युनिकेटेड. जैसा मैंने आपको बोला था, mental acceptance is not valid, तो पॉइंट सिक्स और पॉइंट नाइन इंटर रिलेटेड है। आशा करता हूं आपको Acceptance वाला टॉपिक समझ में आया होगा। ये टॉपिक यहीं पर खत्म होता है और अगर आप मेरे लेक्चर में यहाँ तक बने हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को गूगल पे पर ज़रूर सपोर्ट करिए। आपका सपोर्ट मैं मेरे लिए एनकरेजिंग होगा। That's it for today's lecture. Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.